तो दोस्तों, भारत ने मालदीव को इशारों ही इशारों में एक ऐसी पटकनी दी है जिससे 24 घंटे के अंदर ही जो मालदीव की नई सरकार है वो बैकफुट के ऊपर आ जाएगी। दरअसल आप सभी को पता है कि जब मोहम्मद मुइज़्ज़ू मालदीव के राष्ट्रपति नहीं बने थे तो मालदीव और भारत के संबंध काफी अच्छे थे, परंतु इन्होंने अपनी जनता को भारत के खिलाफ भड़काया और चीन के प्रेम के चलते इन्होंने पूरे मालदीव में इंडिया आउट कैंपेन को चलाया। और जैसे ही इनकी सरकार आई है तो ये चीन के प्रेम में इतने पागल हो गए हैं कि इनकी तरफ से भारत की अभी तक यात्रा नहीं करी गई है और ये चीन की यात्रा पर जाने वाले हैं। साथ में भारत को यह कहकर जा रहे हैं कि हम भारत से यह आग्रह करते हैं कि मालदीव के लोगों की लोकतांत्रिक इच्छाओं का सम्मान करो और अपनी सेना को मालदीव से वापस बुला लो। परंतु मालदीव के नए राष्ट्रपति की इस प्रकार की स्टेटमेंट के बाद फाइनली हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने 24 घंटे के अंदर ही लक्षद्वीप की यात्रा करी और वहां के ब्यूटीफुल व्यू को दुनिया भर के सामने रखा। और इसका नतीजा क्या हुआ है कि लक्षद्वीप दुनिया के टॉप टेन गूगल सर्च के अंदर आ गया है। आखिरकार दुनिया भी जानना चाहती है कि लक्षद्वीप में ऐसा क्या है कि प्रधानमंत्री मोदी भी वहां की यात्रा कर रहे हैं और बस यही मालदीव के लिए सबसे बड़ा झटका होने वाला है, क्योंकि मालदीव हर साल केवल टूरिज्म से ही बिलियंस ऑफ डॉलर कमाता है। मालदीव की पूरी अर्थव्यवस्था पांच दशमलव सात बिलियन डॉलर की है। इसमें से तीस प्रतिशत का जो स्थान है वो है टूरिज्म का, और मालदीव में हर साल भारत से लाखों की संख्या में टूरिस्ट जाते हैं। 2018 में भारत मालदीव में टूरिज्म के नाम पर पांचवें स्थान पर था। 2019 में हम दूसरे स्थान पर आए। 2021 में हमारे यहां से दो लाख इक्यानवे हजार टूरिस्ट गए। 2022 में दो लाख इकतालीस हजार टूरिस्ट गए और अभी 2023 के अंदर एक लाख टूरिस्ट जून के अंत तक पहुंच चुके हैं। यानी इस साल भी दो से ढाई लाख टूरिस्ट मालदीव जाएंगे, जो कि मालदीव की बिलियंस ऑफ डॉलर की कमाई में एक मोटा हिस्सा प्रदान करेंगे। और हमारे प्रधानमंत्री मोदी लक्षद्वीप का दौरा करके अपने भारत के लोगों को यह बताना चाहते हैं कि हमारे यहाँ पर भी टूरिज्म के लिए कई सारे अच्छे स्थल हैं, जिनमें से लक्षद्वीप एक अच्छा स्थल है। इसलिए बिलियंस ऑफ डॉलर विदेशों में बर्बाद करने से अच्छा है कि अपने ही देश के घूमने वाले स्थलों पर छुट्टियां मनाने के लिए या फिर टूरिज्म के लिए जाया जाए, जिससे भारत का पैसा भारत में रहेगा और दूसरे देश जो आज हमारे ही पैसे पर हमें आंखें दिखा रहे हैं वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। हालांकि आप सभी को क्या लगता है, और जब चीन के समर्थन में मोहम्मद मुइज़्ज़ू इतने हद तक जा सकते हैं तो क्या भारतीयों को मालदीव को छोड़कर भारत के लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार जैसे टूरिज्म स्थलों पर ही अपने टूरिज्म की यात्रा करनी चाहिए? कमेंट बॉक्स में फिर आप का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।